Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपने computers in accounting चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे और आज हम उसकी वो थ्योरी करेंगे गाइस जो ज़्यादातर हमारे एग्जाम में पूछी जाती है और काफ़ी ईजी है। Manual and computer accounting system में क्या डिफरेंस होता है? सो गाइस सबसे पहले इसके मीनिंग से स्टार्ट करते हैं। manual accounting system किसे कहते हैं? manual accounting system कहते हैं जिसमें हम खुद से अपने Accounts को मेंटेन करते हैं ऑन पेपर, ऑन रजिस्टर, ठीक है, उसे मैनुअल कहते हैं। यानी कि मैनुअली एक पर्सन हैंडल करता है हमारे Accounting System को, लेकिन रजिस्टर्स पर और पेपर्स पर। लेकिन computerised accounting system भी वही होता है, बंदा हमें चाहिए होता है बट यहाँ पे पेपर या रजिस्टर नहीं चाहिए, यहाँ पे हमें कंप्यूटर चाहिए। नाम से ही पता चल रहा है computerised accounting system. तो यहाँ पे हमें कंप्यूटर चाहिए, उसमें सॉफ्टवेयर चाहिए और एक पर्सन चाहिए, और वो कंप्यूटर पर सारा डेटा मेंटेन करता है, तो उसे computerised accounting system कहते हैं। अब दोनों में क्या डिफरेंस है? तो सबसे पहला जो बेस दिया गया है बुक में आपको वो है आइडेंटिफाई फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन। तो देखो मैनुअल में भी एक बंदा तो चाहिए ही ना, एक ह्यूमन वेयर जिसे हम कहते हैं वो तो चाहिए, और कंप्यूटराइज में भी कंप्यूटर अपने आप तो रिकॉर्ड नहीं करेगा, आइडेंटिफाई नहीं करेगा, उसके लिए बंदा चाहिए चाहिए। तो आइडेंटिफाई करने के लिए दोनों में हमें एक पर्सन की नीड होती है जो ह्यूमन वेयर हम जिसे कहते हैं, अकाउंटेंट हमें हायर करना ही पड़ता है। तो दोनों ही केस में ट्रांजैक्शन को आइडेंटिफाई करने के लिए हमें पर्सन की ज़रूरत होती है। तो ये स्टेप दोनों में सिमिलर होता है, तो इस बेसिस पर हम कोई कंपैरिजन नहीं कर सकते। लेकिन जो सेकेंड स्टेप है रिकॉर्डिंग, यानी कि ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करना, इसके लिए अकाउंटेंट रिकॉर्ड करता है, यानी कि रजिस्टर होता है उसमें जनरल एंट्री रिकॉर्ड करते हैं। अभी आप, आप भी वही सारी चीज़ें कर रहे हो, अपने रजिस्टर में सारी चीज़ें रिकॉर्ड कर रहे हो, लेकिन अभी आप जा जब आप कंपनीज में जाओगे तो आपको रजिस्टर और पेन से हटकर कंप्यूटर में रिकॉर्ड करना होगा, जैसे कि टेली सॉफ्टवेयर में हम करते हैं, एक्सेल में हम करते हैं, राइट। तो वहाँ पर हमारे पास सॉफ्टवेयर होगा, कंप्यूटर होगा। तो रिकॉर्डिंग की अगर मैं बात करूँ गाइस, तो रिकॉर्डिंग हमें दोनों ही केस में पर्सन की नीड होती है। दोनों ही केस में हमें बंदा तो चाहिए ही चाहिए ना रिकॉर्ड करने के लिए, अपने आप तो रिकॉर्ड नहीं हो सकता। लेकिन रिकॉर्डिंग के साथ साथ जो अदर फंक्शंस होते हैं, जैसे कि प्लस करना, माइनस करना, टोटलिंग करना, रिकॉर्डिंग मैनुअल में हमें खुद करना पड़ता है। लेकिन अगर मैं बात करूं कंप्यूटराइज में, तो अगर आपने एक पर्टिकुलर हेड में ट्रांजैक्शंस डाली है तो वो अपने आप एडिशन उसमें हो जाता है, सब्ट्रैक्शन हो जाता है, तो हमें खुद से नहीं करना पड़ता गाइस। यानी कि आपने जो भी एंट्रीज पास करी उसका डेबिट क्रेडिट बैलेंस अपने आप पोस्ट हो जाता है, तो उसमें आपको प्लस या माइनस या उसका बैलेंस सीडी निकालने की आपको नीड नहीं होती। तो रिकॉर्डिंग के बाद का जो addition and subtraction and calculation है वो हमें कंप्यूटराइज सिस्टम में नहीं करना होता, कंप्यूटर खुद करता है। थर्ड है गाइस क्लासिफिकेशन।
यानी कि लेजर पोस्टिंग। क्लासीफाई जब हम करते हैं गाइस मैनुअल में हमें खुद करना होता है, रजिस्टर्स मेंटेन करने होते हैं हर एक पर्सन के लेजर के। लेकिन अगर मैं बात करूँ गाइस computerised accounting system में, तो वहाँ पे क्लासिफिकेशन हमें खुद से नहीं करना होता, अपने आप लेजर में खुद ब खुद पोस्टिंग हो जाती है, यानी कि उसमें ह्यूमन वेयर का कोई रोल नहीं है, अपने आप सॉफ्टवेयर काम करता है। उसके बाद अगर बात करें गाइस समराइजिंग की, तो समराइजिंग में जैसे कि ट्रायल बैलेंस बनाना है तो मैनुअल में ऑफकोर्स हमें बनाना पड़ेगा, लेकिन अगर मैं बात करूं कंप्यूटराइज की तो उसमें खुद ब खुद ट्रायल बैलेंस वगैरह बन जाता है, अपने आप टोटलिंग हो जाती है, आपको अपनी गलतियां पता चल जाती है। अगर बात करें गाइस फाइनेंशियल स्टेटमेंट की, मैनुअल में हमें खुद से फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनानी है, ठीक है, trading, profit and loss, balance sheet खुद बनानी है, लेकिन कंप्यूटराइज में अपने आप बन जाती है। तो बहुत आसान से डिफरेंस है ना, कोई मुश्किल नहीं था। इसके बाद गाइस एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिस पर मीनिंग कई बार आ जाता है, डिफरेंस आ जाता है। देखो management information system क्या होता है। management information system जब हम अपने डेटा को सॉफ्टवेयर में डालते हैं और उससे, उससे कोई प्रोसेस करके इंफॉर्मेशन बनाते हैं तो उसे management information system कहते हैं। अब बिजनेस को मेंटेन करने के लिए हम ऑफ कोर्स हैंडल करके चलते हैं, हम सारी चीज़ें खुद ब खुद रिकॉर्ड नहीं कर सकते, तो हम अपने डेटा को फीड करते हैं, right, that is the information. तो हम अपने बिजनेस का हर एक डेटा फीड करते हैं, that is called management information system. क्या होता है, एक प्लान सिस्टम होता है of collecting, processing, storing of data in the form of information. इसमें हमारे इन्वेंट्री मैनेजमेंट भी होता है, इसमें हमारी सेल इंफॉर्मेशन भी होती है, इसमें हमारी Accounts इंफॉर्मेशन भी होती है, हर एक चीज़ होती है, ह्यूमन की इंफॉर्मेशन होती है, ह्यूमन रिसोर्स की इंफॉर्मेशन होती है। लेकिन अगर हम बात करें Accounting information system की, सो ये गाइस management information system का एक सब पार्ट है, क्योंकि management information system अगर इतना बड़ा है जिसमें हर एक डिपार्टमेंट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन आती है, तो Accounting information system उसका एक सब पार्ट है जिसमें सिर्फ Accounts के इंफॉर्मेशन को रिकॉर्ड किया जाता है। सो अकाउंट से अगर हमें Accounting इंफॉर्मेशन चाहिए तो वो Accounting information system से मिलती है, जो कि हाँ किसका पार्ट है, एमआईएस का ही पार्ट होता है, जिसमें अकाउंट से रिलेटेड डेटा को प्रोसेस किया जाता है और उसे इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट किया जाता है, लाइक ट्रेडिंग बनाना, profit and loss, balance sheet, that is the accounting information system. So ये थे गाइस बहुत आसान से टॉपिक, आई होप आप लोगों को समझ आए होंगे। अगर कोई भी क्वेरी है इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो, आईडी है Tabitamassey। और अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना। Thank you.